हेलो फ्रेंड नमस्कार अगर आपके पास जियो फोन है तो आपने ये कोशिस तो जरूर की होगी कि जियो फोन का सीम को एंडुएट फोन में कैसे चलाएं लेकिन जब आपने जियोफोन का सीम एंडुट फोन में लगाया होगा तो नेटवर्क तो आ गया होगा और साइद इनकमिंग कॉल भी आते होंगे लेकिन जब आप कॉल करते हैं तो ना ही कॉल लग पाता है और ना ही नेट चल पाता है तो हेलो दोस्तो नमस्कार मैं लोकेश राठोर आपका स्वागत करता हूँ हमेशा की तरह यूटुब चेनल टेकनिकल राठोर में दोस्तो आज की इस वीडियो में बात करेंगे कि जियोफोन का सीम को एंडुट फोन में के से चलाएं कितने रुपे का रिचार्ज करवाएं कि जियोफोन का सीम एंडुट फोन में चल जाएं और आपको बता दे कि ये कोई ट्रीक नहीं है ये एकदम येनियून तरीका है जिसके माधदम से आप अपने जियोफोन का सीम एंडुट फोन में चला पाएंगे दोस्तों मैं ग्यारंटी लेता हूँ अगर आपको इस वीडियो को पूरा देखने के बाद थोड़ सी भी प्रोब्लम नहीं आएगी तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं लेकिन अगर आपने अभी तक वीडियो बड़ी एप को डाउनलोड नहीं किया तो सबसे पहले वीडियो बड़ी एप को डाउनलोड करें इसकी लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी यह एक अर्निंग एप है इसमें आपको डाउनलोड करते हैं पचास रुपे का साइना बॉनस भी मिल जाएगा और यह एप पर रेफर आपको 20 रुपे दे रहा है इसमें आप रेफर करके भी अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं इसमें कोई भी वीडियो आप देखते हैं तो वीडियो देखने की आपको कुछ पेसे मिल जाते हैं और दोस्तों इसके पेमेंट की चिंता तो आप छोड़े दो तो दोस्तों देरी किस बात की जल्दी से इसे आपको डाउनलोड करो और खुब सारे पेसे कमाओ इसके लिंक के वीडियो के नीचे डिस्क्रीशन बोक्स में चेप करें दोस्तों जियो फोन का सीम एंडुट फोन में चलाने के लिए आपको एक रिचार्ज करवाना होगा जियो प्राइम मेंबर्शिप बाला जी हाँ दोस्तों सिर्फे आपको जियो प्राइम मेंबर्शिप बाला रिचार्ज करवाना होगा आपको बता दे कि जो प्राइम मेंबर्शिप क्या होता है यहाँ एक तरह का टेक्स होता है जिसमें आपको क्या करना होगा लेकिन दोस्तों आपको या फिर बता देता हूँ कि वीडियो को विल्कुल भी स्किप मत करना नहीं तो आप ग्रत रिचार्ज करवा लोगे इसलिए वीडियो को पूरा देखें इसमें आपको कोई भी एक एंड्रेट फोन वाला रिचार्ज करवाना होगा जैसे कि 98, 149, 198, 251, 398 इसमें से कोई भी एक रिचार्ज करवाना है लेकिन रुको रुको दोस्तों आपको इसमें से कोई भी रिचार्ज करवाने के साथ जियो प्राइम मेंबर्शिप भी लेना है यानि कि 99 रुपे और भी आपको एश्ट्रा देने होंगे जैसे कि आप कम से कम 98 रुपे वाला रिचार्ज करवाते हो तो इसके साथ में आपको मेंबर्शिप के 99 रुपे भी एड हो जाएंगे आपका जो 98 रुपे वाला रिचार्ज है वो आप 197 का हो जागा और आपको बता दे कि ये रिचार्ज एक साथ होगा ना कि 98 रुपे का अलग से और 99 का अलग इसी तरह से अगर आप 149 रुपे वाला रिचार्ज करवाते हो तो इसमें भी आपके मेंबर्शिप के 99 रुपे एड होकर आपका 149 रुपे वाला रिचार्ज अब 248 रुपे का हो जागा तो आप इस तरह से कोई भी Android phone वाला रिचार्ज करवा सकते हैं लेकिन आपको पहली बार 99 रुपे का मेंबर्शिप बाला रिचार्ज करवाना पड़ेगा यानि कि आपको कोई भी आप रिचार्ज करवाते हैं तो आपको मेंबर्शिप के 99 रुपे एश्ट्रा देने होंगे उम्मीद करता हूँ कि अब आपको कोई भी प्रोब्लम से नहीं आएगी लेकिन अगर आपके मन में फिर भी कोई सवाल है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और अगर आपका मन करें तो वीडियो को लाइक और चेनल को सस्क्राइब भी कर देना लेकिन अगर आपने अभी तक वीडियो वाड़ी अपको डाउनलोड नहीं किया है तो सबसे पहले वीडियो वाड़ी अपको डाउनलोड करो और खुब सारे पैसे कमाओ लिंक के डिस्क्रिप्शन में चेक करें थेंक यू फॉर वाचिंग इस वीडियो